नमस्कार, मैं हूं रिया पिपलीवाल और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का top digital news channel MP seven news, web and YouTube news channel. आप MP7 NEWS चैनल को Subscribe करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकॉन को प्रेस जरूर करें। देखिए मौसम संबंधित बड़ी अपडेट। अमूमन मार्च माह में शहर में धूप के तेवर तलख होने लगते हैं। पिछले चार दिनों से राजधानी में गर्मी के तेवर भी तीखे होने लगे थे। धूप में चुभन महसूस होने लगी थी, इससे बेचैनी बढ़ने लगी थी। सोमवार को तो शहर का दिन का तापमान 33.6 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचा था, लेकिन शाम के समय मौसम में अचानक करवट ली। घने बादल छा गए और गरज चमक के साथ कई क्षेत्रों में बौछारें भी पड़ी। इससे फिजा में ठंडक घुल गई। मंगलवार को भी सुबह से बादल छाए हुए हैं। सर्द हवाएं चलने से मौसम सुहाना बना हुआ है। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक मंगलवार को अधिकतम तापमान में सोमवार के मुकाबले तीन चार डिग्री सेल्सियस तक की गिरावट हो सकती है। दोपहर बाद हल्की बौछारें भी पड़ सकती हैं। उधर पिछले 24 घंटों के दौरान मंगलवार सुबह साढ़े आठ बजे तक भोपाल शहर में 1.8 मिलीमीटर बारिश हुई। मौसम विज्ञान केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक पी के शाह ने बताया कि मंगलवार को राजधानी का न्यूनतम तापमान 17.6 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। यह सामान्य से 1 डिग्री सेल्सियस अधिक रहा। साथ ही यह सोमवार के न्यूनतम तापमान 17.0 डिग्री सेल्सियस की तुलना में 0.6 डिग्री सेल्सियस अधिक रहा। सोमवार को अधिकतम तापमान 33.6 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, जो सामान्य से 1 डिग्री सेल्सियस अधिक रहा। यह रविवार के अधिकतम तापमान 31.7 डिग्री सेल्सियस के मुकाबले 1.9 डिग्री सेल्सियस अधिक रहा था। साहा के मुताबिक बादल छाए रहने के कारण रात के तापमान में बढ़ोतरी हुई है, लेकिन धूप नहीं निकलने के कारण मंगलवार को दिन के तापमान में 3 से 4 डिग्री सेल्सियस की गिरावट हो सकती है। हरियाणा पर मौजूद है पश्चिमी विक्षोभ। मौसम विज्ञान केंद्र के पूर्व वरिष्ठ मौसम विज्ञानी अजय शुक्ला ने बताया कि पाकिस्तान के आसपास बना पश्चिमी विक्षोभ वर्तमान में हरियाणा पर सक्रिय हो गया है। इसके असर से दक्षिणी राजस्थान पर एक प्रेरित चक्रवात बना है। चक्रवात पश्चिमी मध्य प्रदेश से होकर गुजरता गुजरात, कोंकण तथा एक ट्रफ बना हुआ है। इन तीनों मौसम प्रणालियों के कारण बारिश हो रही है। उधर एक नए पश्चिमी विक्षोभ के आज रात को उत्तर भारत की तरफ बढ़ने की संभावना है। इस वजह से मध्य प्रदेश में अभी तीन चार दिन तक मौसम इसी तरह बना रहने के आसार हैं। मौसम संबंधी खबरों की जानकारी के लिए देखते रहिए हमारे साथ MP7 NEWS.